हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी खैरियत से होंगे। आज मैं लेकर आई हूँ एकदम मुँह में घुल जाने वाली बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, रसीली, एकदम जूसी gulab jamun की ये रेसिपी, जिसे हम बनाएँगे एकदम झटपट से और आसान इतना ज़्यादा है तरीका बनाने का कि आप देखते ही बना लोगे। और इसका जो टेस्ट है, एक बार अगर आप खा लोगे तो सच में इसके फ़ैन तो हो ही जाओगे, प्लस झटपट से भी बन जाएगी। इसे हम बनाएँगे आज ब्रेड से और थोड़े से मिल्क पाउडर से। आप इसे, इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखें। इसमें मैं बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स भी शेयर करने वाली हूँ जो आपके gulab jamun को एकदम चार चाँद लगा सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक सॉस पैन लेते हैं या फिर आप जिसमें चाय वगैरह बनाते हैं वो वाला पैन ले लें। उसमें हमें एक कप बड़ा वाला जो कप आता है वो भर के यहाँ पर मैंने चीनी ले लिया है। इसके अलावा तीन चार हरी इलायचियों को हल्का दरदरा कूट ली हूँ, उसे भी इसमें डाल देना है। अब यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ केसर के धागे। आप चाहें तो इसकी जगह पर हल्का सा येलो फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने केसर के धागों को डाल दिया है। अब इसमें सबसे मेन ध्यान देने वाली बात यही है कि अगर आप चाशनी बना रहे हैं तो इसके पानी और चीनी की जो रेशियो है ना, उसको ध्यान में हमेशा रखेंगे तो आपकी चाशनी कभी ख़राब नहीं बनेगी। ये तो यहाँ पर मैंने एक कप अगर चीनी लिया है तो मैं यहाँ पर डेढ़ कप पानी ले रही हूँ और अच्छे से इसे हमें तब तक के पकाना है जब तक कि जो हमारी चाशनी आधा कप हमने एक्स्ट्रा पानी लिया है ना वो आधी हो जाए, यानी एक चौथाई कप हो जाए। तो यहाँ पर हमने ब्रेड के कुछ स्लाइड्स के लिए लिए हैं और इसके एजेस को मैंने साइड्स के जो ब्राउन वाले पार्ट होते हैं उसे काट करके निकाल दिया है और उसका मैंने bread crumbs बना लिया है, उसे मैं दूसरी रेसिपी में यूज़ कर लूँगी। और यहाँ पर मैंने इस तरीके से चार कोन में कट कर लिया है। आप डायरेक्ट भी तोड़ तोड़ करके मिक्सी जार में इसे डाल सकते हैं। ये देखिए, आपको जितनी क्वांटिटी में बनाने हैं उस हिसाब से आप ब्रेड को ले सकते हैं। मैं यहाँ पर पंद्रह ब्रेड के टोटल यूज़ करूँगी। इसे इस तरीके से बड़े बड़े क्यूब्स में मैं कट कर ली हूँ और इसे हम मिक्सी जार में डाल देंगे। मिक्सी जार जो है वो सूखा होना चाहिए क्योंकि ब्रेड को अगर डालोगे और इसमें पानी रहेगा तो नीचे ये लसम सा बन जाएगा, फिर दरदरा रह जाएगा, एकदम फाइन नहीं होगा। तो यहाँ पर हमने यहाँ पर डाल दिया है दो इलायची अखे। आप इसमें इलायची ज़रूर डालें, इससे हमारे gulab jamun को अंदर से जो खुशबू और जायका मिलेगा ना वो बहुत ही ज़्यादा इन्हेंस कर देगा आपके टेस्ट को। तो इस तरीके से मैंने सारे ब्रेड को एकदम बढ़िया से बारीक पीस लिया है। अब यहाँ पर मैं एक बड़ा चम्मच घी डाल दी हूँ। नॉर्मल चम्मच से अगर आप नापेंगे तो ये तीन चम्मच घी होगा और इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है। यहाँ पर मैं आधा कप मिल्क पाउडर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो सिर्फ ब्रेड से भी बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मिल्क पाउडर डालने से ना बहुत ही अच्छा सा रिचेस्ट फ्लेवर आ जाता है हमारे gulab jamun के अंदर। तो इन्हें हमें पहले घी और ब्रेड के चूरे को और मिल्क पाउडर को, यानी दूध के पाउडर को अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद इसमें हमें थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए अच्छे से इसका डो बना करके तैयार करना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से, लेकिन इसमें ध्यान यही देना है कि जितना बेहतरीन, जितना अच्छे से आप इसके डो को तैयार करेंगे ना, उतना ही डिपेंड करता है कि आपके gulab jamun कितना ज़्यादा परफेक्ट बनेंगे। जितना अच्छे से आप इसे मिक्स करोगे, इसे एकदम बढ़िया से फेंटोगे और मैदोगे और इसका एकदम बढ़िया सा सॉफ्ट डो बनाओगे, उतना ही अच्छा आपके रसगुल्ले बन करके gulab jamun बन करके तैयार होंगे। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से हल्के से पहले थोड़े थोड़े दूध डाल करके सान लिया है। अब इसी तरीके से हमें हथेली के आखिरी पोरे से एकदम बढ़िया से मसल मसल करके मिक्स कर लेना है। इससे हमारे gulab jamun soft और एकदम बढ़िया से स्पंजी बनेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे इस तरीके से डो बना करके तैयार कर लेना है। इससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ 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 अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में एटलीस्ट दो से तीन लोगों को शेयर ज़रूर करें। प्लीज़ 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 मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है और एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पर हमने 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख दिया है बढ़िया से डो को। बनाने के बाद चाशनी भी काफ़ी अच्छे से पक चुकी है एकदम बढ़िया से, यानी हमने डेढ़ कप पानी लिया था तो वो ये परफेक्टली चाशनी बन करके हमारी तैयार हो गई है। और 10 मिनट के बाद इसके हम बॉल्स बना लेंगे जो हमने ब्रेड का डो बना करके तैयार किया है। ये देखिए परफेक्ट मैं यहाँ पर नींबू साइज़ के बॉल्स ले रही हूँ और अच्छे से इसे हल्के हल्के हाथों से मिक्स करके इसे बॉल्स बना लेने हैं और अच्छे से इसके बॉल्स सारे बना करके तैयार कर लेने हैं। आप चाहें तो इस जगह पर लंबे शेप का भी जो gulab jamun आता है तो उस तरीके से भी आप बना सकते हैं। और ये देखिए परफेक्टली मैंने सारे बॉल्स को बना करके तैयार कर लिया है। अब हमें एकदम बढ़िया से तेल को पहले गरम कर लेना है और उसके बाद हमें मीडियम कर देना है, फ्लेम को मीडियम टू लो कर देना है और इसमें सारे बॉल्स जो हमने बना करके तैयार किए हैं उसे इसमें डाल देना है और तब तक के फ्राई करना है जब तक कि इसका रंग जो है ना हल्का हल्का सा ब्राउन कलर ना हो जाए ऊपर से। ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पर डाल दिया है। और हाँ, हमें इसे एकदम मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है, क्योंकि अगर आप इसे फास्ट फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ये ऊपर से तो डार्क हो जाएंगे बहुत जल्दी से, लेकिन अंदर जाली नहीं बनेंगे और अगर जाली नहीं बनेंगे तो अंदर तक चाशनी एब्जॉर्ब नहीं होगी। तो इस तरीके से हमें मीडियम टू लो फ्लेम पर मैं यहाँ पर चलाते हुए फ्राई कर ली हूँ। जब इसका कलर कुछ इस तरीके से हल्का सा ब्राउन हो जाए तो अब इसे हमें छान करके निकाल लेना है तेल से अलग। और सेम प्रोसेस से हमें मैं यहाँ पर दूसरी शिफ्ट भी डाल करके फ्राई कर लूँगी। ये देखिए ब्रेड के जो gulab jamun होते हैं, अगर इसमें मिल्क मिल्क पाउडर आप नहीं डालना चाहें तो आप इसमें हल्का सा चीनी डाल करके इसे गूँथें तो इसका जो है हमारा ये gulab jamun भी अच्छा टेस्टी ही बनेगा, लेकिन थोड़ा सा जो टेस्ट होता है मिल्क पाउडर का वो अलग ही होता है। तो यहाँ पर हमने चाशनी को अच्छे से पकाने के बाद इसे हल्का सा ठंडा कर लिया है। हल्का नहीं, तकरीबन पूरी तरह से ठंडा हो गया, हल्का सा इसमें गर्माहट है, यानी गुनगुनी है। तो इसी स्टेज पर हमने जितने बॉल्स बनाया है उसे इसमें डाल देना है और बढ़िया से इसे इसमें हमें चाशनी में डिप कर देना है, यानी डुबा देना है। आप जैसे देखेंगे धीरे धीरे जैसे जैसे हमारे चाशनी को एब्जॉर्ब करेगा gulab jamun, वैसे वैसे ये नीचे बैठते चले जाएगा। तो ये इंस्टेंट तो तैयार नहीं होगा, उसके लिए कम से कम दो घंटे का रेस्ट दे दें। इसे ढक करके हमें साइड में रख देना है और इसके बाद अब इसे हमें सर्व करेंगे। आपको कैसी लगी रेसिपी प्लीज़ अपनी राय ज़रूर बताएं कमेंट में। और ये देखिए दो से तीन घंटे के बाद हमारा ये gulab jamun बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, रसीली, एकदम मज़ेदार की और इतनी बेहतरीन सी जो हमारी चाशनी बनी है ना, कलरफुल, बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव, हमारे घर में तो सबको बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। और आप भी बनाएं, सच में इसी तरीके से बहुत ज़्यादा डिलीशियस बन करके ये हमारी gulab jamun की रेसिपी तैयार होगी। सो इसका चाशनी देखें, एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है इसका, बहुत ज़्यादा थिक नहीं है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है। मैं यहाँ पर ऊपर से हल्का हल्का जो पिस्ते के पीसेस आते हैं, मैं यहाँ पर चार से पाँच पिस्तों को इस तरीके से लंबे शेप में कट कर ली हूँ और ऊपर से इस तरीके से चिपका दे जाना है। और ये हमारा ब्रेड gulab jamun बन करके हो गया है तैयार, एकदम मुंह में घुल जाने वाली, बिल्कुल हलवाई स्टाइल, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी डिलीशियस आप इस gulab jamun हो गया है तैयार। Thank you for watching, like the video, subscribe my channel.
Amazing!